इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। आयरन की कमी एक ऐसी स्थिति है जिसमें आपके शरीर में आयरन की कमी हो जाती है, जिससे अनीमिया नामक स्थिति हो जाती है। इसके परिणामस्वरूप ऐसे लक्षण हो सकते हैं जो आपके जीवन की गुणवत्ता को प्रभावित कर सकते हैं। इनमें सांस की तकलीफ, थकान, एकाग्रता में कमी, पीली या पीली त्वचा, भंगुर नाखून आदि शामिल हैं। अपेल टैबलेट आपके शरीर में आयरन के स्तर में सुधार करके आयरन की कमी का इलाज करने और उसे रोकने में मदद करता है। Apale Tablet को लेने के साथ साथ आयरन से भरपूर आहार जैसे पालक, खजूर, ऑर्गन मीट जैसे लीवर, आयरन से भरपूर अनाज आदि शामिल करें। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। इसे पूरा निगल लें, इसे चबाएं, कुचलें या तोड़ें नहीं। अपेल टैबलेट भोजन के साथ या बिना भोजन किए इसे लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरीयता के साथ लिया जाए। अपेल टैबलेट दो पोषक तत्वों की खुराक का मिश्रण है, फेरस एस्कॉर्बेट और फोलिक एसिड, जो शरीर में महत्वपूर्ण पोषक तत्वों के भंडार की भरपाई करते हैं। फोलिक एसिड विटामिन बी का एक रूप है। यह लाल रक्त कोशिकाओं के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, जो पूरे शरीर में ऑक्सीजन ले जाती है। अजन्मे बच्चे के मस्तिष्क और रीढ़ की हड्डी के विकास में इसकी भूमिका के कारण गर्भावस्था में भी यह आवश्यक है। फेरस एस्कॉर्बेट हमारे शरीर में विभिन्न जैव रासायनिक प्रतिक्रियाओं में उत्प्रेरक के रूप में कार्य करता है, ऑक्सीजन के परिवहन और उपयोग की सुविधा प्रदान करता है और कोशिका वृद्धि और प्रसार में मदद करता है। यह लाल रक्त कोशिकाओं और हीमोग्लोबिन के उत्पादन में सुधार करता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।